हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों को इस चैनल पे दोबारा स्वागत है। ये हिस्ट्री का डिस्कशन है और हम लोग MODERN History का डिस्कस कर रहे हैं। MODERN History मिसलेनियस प्रश्न में आपका जो है, इससे पहले हम लोगों ने 27 क्वेश्चन का एनालिसिस किया था और 28 नंबर से शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 28 में है कि किस वर्ष बंबई में पहली भारतीय कपड़ा मिल की स्थापना हुई थी? तो आपका सही जवाब है अठारह सौ चौवन, डी ऑप्शन। सूती वस्त्र की पहली मिल की स्थापना 1818 में कोलकाता के समीप फोर्ट ग्लास्टर में की गई थी, किंतु यह सफल रही। सबसे पहले सफल आधुनिक कारखाना जो है मुंबई में अठारह सौ चौवन में कावसजी डाबर द्वारा खोला गया था। इसका बॉम्बे नाम spinning and weaving company Bombay रखा गया था। क्वेश्चन नंबर 29 है, राजा जनता के लिए बने हैं, जनता राजा के लिए बनी है। राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान निम्नलिखित में से किसने यह वक्तव्य दिया था? ऑप्शन ए है सुरेंद्रनाथ बनर्जी, बी है आर सी दत्त ने, सी है और दादा भाई नौरोजी है और डी है आपका गोखले। तो सी आपका सही जवाब है। दादा भाई नौरोजी ने यह वक्तव्य दिया था कि राजा जनता के लिए बने हैं और जनता राजा के लिए बनी है। और ये भारतीय राजनीति मतलब कि भारतीय राजनीति के पितामह कहे जाने वाले जो दादा भाई नौरोजी हैं, ये प्रख्यात राजनेता, उद्योगपति, शिक्षाविद और विचारक हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 30 है, भारत में बॉय स्काउट यानी बालचर और सिविल गाइड आंदोलन का जन्मदाता था कौन था? तो बेडेन पॉवेल आपका सही जवाब है। देखिए, बॉय स्काउट यानी बालचर जो है और सिविल गाइड आंदोलन का प्रारंभ यूनाइटेड किंगडम में उस समय हुआ था जब लॉर्ड बेडेन पॉवेल ने 1907 में ब्राउन सी द्वीप में एक स्काउट कैंप स्थापित किया। 1908 में उसने स्काउटिंग फॉर बॉय प्रकाशित किया। इसके बाद यह आंदोलन यूनाइटेड किंगडम के साथ साथ पूरे विश्व में फैल गया। तदनुसार भारत में बॉय स्काउट यानी बालचर और सिविल गाइड आंदोलन के जन्मदाता बेडेन पॉवेल थे। भारत में स्काउटिंग 1919 में और गाइडिंग जो है 1911 में प्रारंभ हुई। सॉरी इकतीस नंबर क्वेश्चन है, भारत के स्वतंत्रता से संबंधित निम्न में से कौन सा कथन जो है सही नहीं है? चार आपका विकल्प है। ए कह रहा है कि रॉलेट एक्ट से सार्वजनिक रोष की एक लहर उमड़ी जिसके फलस्वरूप जालियांवाला बाग जनसंहार हुआ। बी कह रहा है सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक गठित किया था और C Bhagat Singh Hindustan Republican Socialist Association के संस्थापकों में से एक थे और डी 1931 में कराची कांग्रेस अधिवेशन में गांधी इरविन समझौता का विरोध हुआ था। तो डी आपका जो है इसमें सही नहीं है, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका सही होगा, यानी ऑप्शन के व्यू से। 1930 में लंदन में हुए प्रथम गोलमेज सम्मेलन का कांग्रेस ने जो है विरोध किया और इसमें भाग नहीं लिया, जिससे यह सम्मेलन निष्फल रहा। Tej Bahadur Sapru, B S Shastri, M R Jayakar जैसे कुछ उदारवादी नेताओं के प्रयास से गांधी इरविन समझौता हुआ। 1931 के कांग्रेस के कराची अधिवेशन में गांधी इरविन समझौता को स्वीकृति प्रदान की गई, जिससे संबंधित प्रस्ताव गांधी जी ने जवाहरलाल नेहरू से प्रस्तुत कराया। यह प्रस्ताव निर्विरोध पारित हो गया। तो इस तरह से डी जो है आपका कथन असत्य है, अन्य तीनों कथन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, जवाहरलाल नेहरू के विषय में निम्नलिखित कथनों पे आपको जो है ध्यान देना है और बताना है कि इनमें से कौन से कथन सही है। पहला है, वे उन्नीस सौ सैंतालीस में कांग्रेस दल के अध्यक्ष थे, और दूसरा स्टेटमेंट है उन्होंने संविधान सभा की अध्यक्षता की, और तीसरा स्टेटमेंट है भारत की स्वतंत्रता से पूर्व उन्होंने संयुक्त प्रांत में प्रथम कांग्रेस मंत्रिमंडल बनाया था। तो इसमें देखिए आपका जो इनके बारे में सही है वो है आपका कोई भी सही नहीं है, यानी डी ऑप्शन आपका सही है। तो इनके बारे में जो ऑप्शन दिए गए हैं उनमें से कोई ऑप्शन सही नहीं है। उन्नीस सौ मतलब उन्नीस सौ सैंतालीस में कांग्रेस दल के अध्यक्ष जेबी कृपलानी थे। संविधान सभा की अध्यक्षता सच्चिदानंद सिन्हा जो अस्थायी रूप में थे और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद अस्थायी रूप में जो है दो दिन बाद बन गए थे। संयुक्त प्रांत में प्रथम कांग्रेस मंत्रिमंडल यानी स्वतंत्रता से पूर्व में भी जो है जवाहरलाल नेहरू शामिल नहीं थे। उपयुक्त में से पंडित नेहरू के संबंध में कोई भी कथन जो है सत्य नहीं है। क्वेश्चन नंबर तैतीस है, मैं एक समाजवादी और गणतंत्रवादी हूं और मुझे राजाओं और राजकुमारों में विश्वास नहीं है। यह वक्तव्य जो वक्तव्य है, जो स्टेटमेंट है, किससे संबंधित है? तो ये जवाहरलाल नेहरू का वक्तव्य है। मैं एक समाजवादी हूं और गणतंत्रवादी हूं और मुझे राजाओं और राजकुमारों में विश्वास नहीं है। यह बात जवाहरलाल नेहरू का है। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में किसने भारत में साम्यवाद का उच्चतम मतलब साम्यवाद का उच्चतम पुजारी कहा गया है? तो देखिए भारत में साम्यवाद का जिन्हें उच्चतम पुजारी कहा जाता है वह है जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू के विचारों में मार्क्सवाद सहित समाजवाद का जो है विश्लेषण और व्याख्या मिलती है। नेहरू के समाजवादी रुझान के विषय में जनता को दिग्भ्रमित करने के लिए तत्कालीन यूनाइटेड प्रोविंसेस, ठीक है, वर्तमान उत्तर प्रदेश के प्रचार विभाग द्वारा जो है कम्युनिस्ट लाइक्स और डिसलाइक्स नाम से एक पर्चा छपवाया गया था, जिसमें नेहरू ने मतलब नेहरू को जो है साम्यवाद का उच्चतम पुजारी के रूप में जो है वर्णित किया गया था। सरकार के उच्च अधिकारियों ने ऐसे प्रयास न करने और साम्यवादियों के साथ तुलना न करने की जो है सलाह दी थी।
आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 35 है, निम्नलिखित में कौन एक जवाहरलाल नेहरू का जीवनीकार है? वह है फ्रैंक मोरिस। आगे बढ़ते हैं, 36 नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 36 है, राजनीतिक विरोध प्रदर्शन के निम्नलिखित चार रूपों में से कौन सा उस व्यक्ति के नाम पर आधारित है जिसने सर्वप्रथम इसका उपयोग राजनीतिक हथियार के रूप में किया? बायकॉट, ये आपका सही है। देखिए आयरलैंड के सीसी बायकॉट के नाम पर ही बायकॉट शब्द का जो है प्रयोग आधारित है। सीसी बायकॉट ने ही सर्वप्रथम 1880 में भू राजस्व कम न करने के संबंध में इस विधा का उपयोग राजनीतिक अस्त्र के रूप में किया था। क्वेश्चन नंबर 37 है, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। चार स्टेटमेंट है। पहला है आर्य समाज की स्थापना 1875 में हुई थी। सेकंड नंबर स्टेटमेंट है अल हिलाल को मौलाना अबुल कलाम आजाद ने प्रकाशित किया था। और तीसरा स्टेटमेंट है लाला लाजपत राय द पीपुल्स समाचार पत्र से संबंध नहीं रखते हैं। और चौथा स्टेटमेंट है कलकत्ता के प्रसिद्ध प्रेसिडेंसी कॉलेज की स्थापना जो है राजा राम मोहन राय ने की थी। तो इन देखिए चारों स्टेटमेंट में आपका जो सही है वो है आपका, मतलब इसमें बताना था, बताना था कि कौन सा सही है। तो देखिए पहला, दूसरा और चौथा स्टेटमेंट सही है। तो सी में आपका जो है ये चारों, मतलब सॉरी, मतलब चारों ऑप्शन में से तीन ऑप्शन दिए गए हैं, 1 2 4। स्वामी दयानंद सरस्वती ने 1875 में आर्य समाज की स्थापना की थी। उर्दू साप्ताहिक समाचार पत्र अल हिलाल को 1912 में मौलाना अबुल कलाम आजाद ने जो है प्रकाशित किया था। कलकत्ता के प्रसिद्ध प्रेसिडेंसी कॉलेज की स्थापना राजा राममोहन राय ने डेविड हेयर के साथ मिलकर 1817 में की थी। तो कथन 3 सही नहीं है, इसलिए जो आपका विकल्प होगा सी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर 38 है, निम्नलिखित घटनाओं में कौन सी घटना कालक्रम के अनुसार जो है तीसरे स्थान पे आती है? तो है वो दांडी मार्च। इन चारों ऑप्शन में जो है आपका दांडी मार्च सही जवाब होगा। चंपारण आंदोलन देखिए 1917 में हुआ था, असहयोग आंदोलन 1920 में, दांडी मार्च 1930 और भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में। तो दांडी मार्च कल मतलब कालक्रम के अनुसार तीसरे स्थान पे आता है, चंपारण असहयोग इसके बाद दांडी। और उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, भारतीय राजनीतिक में 1947 के बाद किस महिला ने सर्वाधिक योगदान दिया था? उनका नाम है अरुणा आसफ अली, यानी ए ऑप्शन आपका सही है। अरुणा आसफ अली एक राष्ट्रवादी मुसलमान और स्वतंत्रता सेनानी थी। 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन में वे स्वयं और सुचेता कृपलानी भूमिगत आंदोलन की दो प्रमुख महिला संगठनकर्ता थी। अरुणा आसफ अली ने भारतीय राजनीति में 1947 के बाद सर्वाधिक योगदान दिया।
चालीस नंबर क्वेश्चन है, हम बहुत बड़ी भूल करेंगे यदि हम बिहार की जनता और उसके मंत्रिमंडल के लीग के नेताओं को जो है हिंसक और असभ्य आक्रमणों के आगे आरक्षित छोड़ देंगे। 1946 में यह बात किसने कही थी? तो सरदार पटेल ने। देखिए प्रश्नगत सरदार पटेल ने 1946 में बिहार में मुस्लिम लीग द्वारा जो है कराए जा रहे दंगे के संदर्भ में यह बात कही थी। इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, किसने 1921 ईस्वी में पहली बार पूर्ण स्वतंत्रता की मांग को उठाया था? बताइए किसने? तो मौलाना हसरत मोहानी ने। देख लेते हैं इसके बारे में, दो चार पॉइंट इंपॉर्टेंट है। 1921 के अहमदाबाद में हुए कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता हकीम अजमल खान ने की थी। इस अधिवेशन में सर्वप्रथम मौलाना हसरत मोहानी ने पूर्ण स्वतंत्रता की मांग को उठाया था, किंतु महात्मा गांधी इस मांग के पक्ष में नहीं थे। बयालीस नंबर क्वेश्चन है, भारत विभाजन के लिए मोहम्मद अली जीना को सर्वाधिक उत्तरदायी किसने ठहराया? बताइए। देखिए लॉर्ड माउंटबेटन ने जो है सर्वाधिक उत्तरदायी जो है मोहम्मद अली जीना को भारत विभाजन के लिए ठहराया था, तो डी विकल्प आपका सही है। उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस ये है लॉर्ड माउंटबेटन का समय। भारत विभाजन के लिए मोहम्मद अली जीना को जो है उत्तरदायी ठहराया था। लॉर्ड कर्जन का जो लॉर्ड कर्जन है, इनका कार्यकाल है 6 जनवरी से 1899 और 18 नवंबर से जो है 1905 तक, यानी 18 नवंबर 1905 और 6 जनवरी, मतलब कहने का मतलब है कि लॉर्ड कर्जन का कार्यकाल 6 जनवरी 1899 से 18 नवंबर 1905 के बीच है। लॉर्ड इरविन का कार्यकाल 3 अप्रैल 1926 से 18 अप्रैल 1931, लॉर्ड लिनलिथगो का कार्यकाल 18 अप्रैल 1936 से 1 अक्टूबर 1943 के बीच था। तो इस तरह से आपको याद रखना है, मिलान के लिए दिया जा सकता है। 43 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने 31 दिसंबर 1928 को दिल्ली में हुए सर्वदलीय मुस्लिम सम्मेलन की अध्यक्षता की थी? उनका नाम है आगा खान। आगा खान 31 दिसंबर 1928 से 1 जनवरी 1929 तक दिल्ली में हुए सर्वदलीय मुस्लिम सम्मेलन की अध्यक्षता की थी। सम्मेलन की पृष्ठभूमि 10 दिसंबर 1928 में आई नेहरू रिपोर्ट थी, जिसमें बड़ी संख्या में केंद्रीय और प्रांतीय विधानसभाओं के मुस्लिम सदस्यों द्वारा हस्ताक्षरित शिमला घोषणा पत्र जारी किया गया, जिसमें प्रावधान किया गया था कि मुस्लिमों के सहमति के बगैर कोई संवैधानिक सुझाव या सुधार मंजूर नहीं होगा। 44 नंबर क्वेश्चन है, अगस्त 1923 के बनारस हिंदू महासभा के अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, किसने किया था? पंडित मदन मोहन मालवीय। डी आपका सही जवाब है। अगस्त 1923 में संपन्न बनारस हिंदू महासभा के अधिवेशन की अध्यक्षता पंडित मदन मोहन मालवीय द्वारा की गई थी। इसमें लगभग 1500 प्रतिनिधियों ने भाग लिया, जिसमें सनातनी हिंदू, जैन, बौद्ध, सिख और पारसी भी सम्मिलित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 45 है।
भारत की कम्युनिस्ट पार्टी और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना के क्रमशः सबसे करीबी वर्ष आपको जो है बताना है, पहचान करिए। तो देखिए इसमें सबसे करीबी जो वर्ष है 1925, 1925। भारत की कम्युनिस्ट पार्टी और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना वर्ष 1925 में क्रमशः कानपुर और नागपुर में की गई थी। 46 नंबर क्वेश्चन है, फ्रंटियर गांधी का असली नाम बताना है आपको। तो फ्रंटियर गांधी का असली नाम है म, आ, मतलब अब्दुल गफ्फार खान। इनको फ्रंटियर गांधी के नाम से, सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है। ब्रिटिश भारत के भूतपूर्व मतलब उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत के पेशावर जिले जो अब पाकिस्तान में है, एक गांव में जन्मे अब्दुल गफ्फार खान सामान्यतः सीमांत गांधी या फ्रंटियर गांधी, बादशाह खां, फक्र ए अफगान आदि नामों से जाने जाते हैं। उन्नीस सौ सतासी में भारत रत्न की उपाधि से जो है इन्हें सम्मानित किया गया था। और सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, इनमें से किसे जो है फ्रंटियर गांधी कहा जाता है? तो बताइए, खान अब्दुल गफ्फार खान को। सेम क्वेश्चन है। 48 नंबर क्वेश्चन है, अंग्रेजों के विरुद्ध खान अब्दुल गफ्फार खान द्वारा जो है प्रारंभ किए गए आंदोलन का क्या नाम था? बताइए। तो रेड शर्ट यानी लाल कुर्ती। और इसके बारे में देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट है, दो चार पॉइंट है। देखिए, उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत में खान अब्दुल गफ्फार खान के नेतृत्व में खुदाई खिदमतगार नामक स्वयं सेवक संगठन स्थापित किया गया था। इन्हें रेड शर्ट के नाम से भी जो है जाना जाता है। लाल कुर्ती संगठन ने जो है पठानों की राष्ट्रीय एकता का नारा बुलंद किया और अंग्रेजों से जो है स्वतंत्रता के लिए ब्रिटिश उपनिवेशवाद के विरुद्ध आंदोलन संगठित किया तथा मतलब श्रमजीवियों की हालत में जो है सुधार की मांग की। ध्यातव्य है कि जब अन्य प्रांतों में मुसलमान और स्वयं को जो है मतलब सत्याग्रह आंदोलन से जो है ये लोग अलग रखे थे, यानी अन्य प्रांतों के जो मुसलमान थे स्वयं को सत्याग्रह आंदोलन से ये अलग कर चुके थे, यानी अलग रख रखे थे अपने को। उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत के मुसलमानों ने खान अब्दुल गफ्फार खान के नेतृत्व में सविनय अवज्ञा आंदोलन में जो है एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। 49 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने डॉक्टर बी आर अंबेडकर पर जो है यह कहकर आक्रमण किया कि अंबेडकर को उदार ब्रिटिश सरकार द्वारा थोपा गया नेतृत्व प्राप्त हुआ था क्योंकि उनकी सेवाएं राष्ट्रवादी नेताओं के जो है मतलब राष्ट्रवादी नेताओं को बाधा पहुंचाने के लिए आवश्यक थी। तो देखिए इसमें जो है आपका डॉक्टर बी एस मुंजे सही जवाब है। और इस, इसके बारे में देख लेते हैं दो चार पॉइंट। देखिए बी एस मुंज एक हिंदू राष्ट्रवादी नेता थे। उन्होंने अंबेडकर द्वारा दलितों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्र की मांग करने के कारण 1932 में जो है ये उपयुक्त वक्तव्य जारी किया था, जो ऊपर हम लोगों ने अभी अभी डिस्कस किया है। क्वेश्चन नंबर 50 है, त्रिपुरा की देसी रियासत स्वतंत्रता आंदोलन में बीसवीं सदी के प्रारंभ में शामिल हुई, क्यों हुई?
चार स्टेटमेंट है। पहला है कि त्रिपुरा के राजा हमेशा ब्रिटिश विरोधी रहे, इसलिए ये शामिल हुई। बी कह रहा है कि बंगाल के क्रांतिकारी त्रिपुरा में आश्रय लिए हुए थे, क्या इसके वजह से जो है ये शामिल हुआ। और सी है राज की जन मतलब जनजातियां घोर रूप से स्वतंत्रता प्रेमी थी। और डी पहले से ही कुछ समूह राजपथ एवं उसके जो है रक्षक ब्रिटिश के खिलाफ लड़ रहे थे। तो इसमें जो शामिल है बी आपका, यानी बंग, क्योंकि बंगाल के क्रांतिकारी त्रिपुरा में आश्रित लिए हुए थे, तो बी आपका करेक्ट आंसर है। त्रिपुरा का देसी रियासत के राजा अपने प्रशासन में शिक्षित बंगालियों को जो है शामिल करते थे। बीसवीं शताब्दी के प्रारंभ में ब्रिटिश दबाव के कारण बंगाल से जो है अनेक क्रांतिकारी त्रिपुरा में जाकर आश्रय लिए हुए थे, जिसके फलस्वरूप त्रिपुरा के रियासतों में स्वतंत्रता आंदोलन का प्रसार हुआ था। 51 नंबर क्वेश्चन है, राजेंद्र प्रसाद कहाँ के रहने वाले थे? तो ये कहाँ के रहने वाले थे? तो आपका बी सही जवाब है। और आगे बढ़ते हैं, बावन नंबर क्वेश्चन है, महान कवि रविन्द्रनाथ टैगोर एक महान चित्रकार के रूप में उभरे, उनका आयु थी लगभग, जब ये महान चित्रकार के रूप में उभरे थे तो उनकी आयु जो है उस समय सत्तर वर्ष था, यानी डी आपका सही जवाब है। महान कवि रविन्द्रनाथ टैगोर एक महान चित्रकार के रूप में सत्तर वर्ष की आयु में उभरे। आधुनिक भारत के प्रमुख चित्रकारों में रविन्द्रनाथ टैगोर की सहज स्फूर्त अंकन पद्धति क्ले के निर्दिष्ट मार्ग का जो है अनुसरण करती है। उन्होंने कला में विभिन्न प्रकार की अनुभूतियों को जो है साकार किया है। तिरपन नंबर क्वेश्चन है, जगत नारायण लाल को किस जेल में भेजा गया था? तो जगत नारायण लाल को आपको जो है हजारीबाग जेल में भेजा गया था। डी आपका सही जवाब है। स्वतंत्रता आंदोलन के समय जगत नारायण लाल को हजारीबाग जेल में जो है भेजा गया था। जुलाई उन्नीस सौ उनतीस में उनकी हजारीबाग जेल से छूटने पर राजेंद्र प्रसाद ने पटना के गुलाब बाग में एक रैली को जो है संबोधित किया था। चौवन नंबर क्वेश्चन है, कस्तूरबा एवं महादेव देसाई की समाधियां किस परिसर में स्थित है? तो ये आगा खां पैलेस जो है पूना में जो है यहाँ पे स्थित है। और इसके बारे में देख लेते हैं, महादेसाई को 9 अगस्त 1942 को जो है गिरफ्तार कर कर आगा खां महल में रखा गया था। 14 से 15 अगस्त की मध्य रात्रि को देसाई का निधन हो गया। उनके निधन के उपरांत महात्मा गांधी की इच्छा के अनुसार आगा खां के महल में उनकी समाधि बनाई गई। इस समाधि पर ओम और क्रॉस के जो है चिन्ह अंकित किया गया। बाईस जनवरी मतलब बाईस फरवरी 1942 को कस्तूरबा का भी स्वर्गवास हो गया और आगा खां जो महल है, आगा खां जो पैलेस है, और इसमें जो है गांधी जी की उपस्थिति में हुआ। यानी जब 22 फरवरी 1942 को कस्तूरबा का स्वर्गास भी जो है स्वर्गास कह सकते हैं आगा खां पैलेस में हुआ और गांधी जी के उपस्थिति में जो है इनका स्वर्गास हुआ था। कस्तूरबा की समाधि समाधि जो है ये महादेव देसाई की समाधि के बगल में बनाया गया है। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा पचपन है, कस्तूरबा गांधी की समाधि स्थल जो है कहाँ पे स्थित है? तो देखिए इनकी जो समाधि है वो है आगा खां महल जो पुणे परिसर में है। तो सी आपका सही जवाब है। छप्पन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन कांग्रेस के आधिकारिक इतिहास के रचयिता थे? बताइए कौन थे? तो पट्टाभी सीतारामैया, सी आपका सही जवाब है। इनके बारे में देख लेते हैं। डॉक्टर पट्टाभी सीतारामैया प्रमुख राष्ट्रवादी और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सरकारी इतिहासकार थे। वे व्यवसाय से चिकित्सक थे। उन्नीस सौ उनचालीस में वे सुभाष चंद्र बोस से जो है कांग्रेस अध्यक्ष पद का चुनाव हार गए थे। संतावन नंबर क्वेश्चन है, भारत में उपनिवेश काल में व्हिटली आयोग का जो है उद्देश्य था, क्या उद्देश्य था? तो देखिए इसमें जो इनका उद्देश्य था व्हिटली आयोग का, वो है श्रमिकों की मौजूदा परिस्थितियों पर प्रतिवेदन कर सिफारिश जो है प्रस्तुत करना। तो बी आपका सही जवाब है। उन्नीस सौ उनतीस के मध्य भारत सरकार ने भारतीय श्रम पर एक राजकीय आयोग की नियुक्ति की घोषणा की। जे एच व्हिटली जो है इसके अध्यक्ष हुए और इस आयोग का उद्देश्य भारत में औद्योगिक कार्यशालाओं और बगानों में श्रम की वर्तमान परिस्थिति, कार्यकर्ताओं के स्वास्थ्य, क्षमता, जीवन की स्थिति और नियुक्त नियुक्तकारियां जो है और नियुक्तियों के बीच संबंध पर सिफारिश करना था। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर अंठावन है, कैथरीन मेयो, ठीक है, Catherine Mayo, Aldous Huxley, Charles Andrews और विलियम डिग्बी के बीच आम रिश्ता क्या था? इन आ, लोगों के बीच जो आम रिश्ता था, देखिए उन्होंने ब्रिटिश शासन के दौरान भारत की हालत पे जो है टिप्पणी लिखी थी। सी आपका सही जवाब है। कैथरीन मेयो, एल्डस जो हक्सेल थे, चार्ल्स एंड्रूज और विलियम डिग्बी, ये चारों लोग जो है ब्रिटिश शासन के दौरान भारत की हालत पे जो है टिप्पणी लिखी। मदर इंडिया की लेखिका कैथरीन मेयो थी। विलियम डिग्बी ने द अवेकिंग ऑफ इंडिया लिखा। चार्ल्स एंड्रूज का जन्म जो है अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में इंग्लैंड में हुआ और वे महात्मा गांधी के मित्र थे। 1904 ईस्वी में ये भारत पहुंचे और सेंट स्टीफन कॉलेज के अध्यापक का कार्य किया। उन्होंने भारतीय राष्ट्रवाद को अपनी किताबों और पत्रकारिताओं के जरिए जो है प्रोत्साहन दिया। एल्डस हक्सेल ने बीसवीं सदी के पूर्वार्ध में भारत की यात्रा की और अपने यात्रा वृत्तांत में तत्कालीन भारत की परिस्थितियों को जो है चित्रांकित किया या लिखा। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, बंगाल दुर्भिक्ष का वर्ष जिसमें लाखों लोग दिवंगत हुए थे क्या है? तो देखिए बंगाल जो अकाल है, दुर्भिक्ष है, ये इसका समय जो है जिसमें लाखों लोग दिवंगत हुए थे 1943 है।
आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है साठ, विश्व में शांति और आपसी सहयोग स्थापित करने के लिए नेहरू ने कौन सा जो है सिद्धांत प्रस्तुत किया था? तो गुट निरपेक्षता का। ये ऑप्शन आपका सही जवाब है। देखिए, शीतकालीन युद्ध में विश्व स्तर पर शांति और पारस्परिक सहयोग की स्थापना करने के लिए भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू द्वारा गुट गुट निरपेक्षता का सिद्धांत जो है प्रस्तुत किया गया। नेहरू और भारत की नीति मुख्य रूप से यही रही है कि शांति, निशस्त्रीकरण और जातीय समानता जातीय समानता का जो है पक्ष लिया जाए, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सहयोग दिया जाए ताकि अंतर्राष्ट्रीय झगड़े और जो है ये झगड़े जो है शांतिपूर्वक सुलझाया जा सके। 20 दिसंबर 1961 को भारत के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू, मिस्र के राष्ट्रपति कर्नल नासिर तथा युगोस्लाविया के राष्ट्रपति मार्शल टीटी को जो है सहयोग से जो है विश्व के तीसरी शक्ति के रूप में युगोस्लाविया की राजधानी में गुट निरपेक्ष आंदोलन का गठन किया किया गया। और गुट निरपेक्ष देश का प्रथम शिखर सम्मेलन 1961 में बेलग्रेड में आयोजित किया गया था। इकसठ नंबर क्वेश्चन है, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद भारत का कौन सा भाग जो है पुर्तगाल के मतलब अधीन जो है बना रहा। तो देखिए उन्नीस पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद भारत का जो भाग था पुर्तगाल के अधीन बना रहा वो था गोवा। ये ऑप्शन सही जवाब है। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद भारत का जो है गोवा, भारत के मतलब भारत के जो भाग गोवा है, इस भाग को पुर्तगाल के अधीन जो है मतलब कि ये पुर्तगाल इनके इनको अपना भाग में मिलाए रहे, इनके भाग के अधिकारी रहे। अमेरिका ने 1955 में पुर्तगाल के इस दावे का जो है समर्थन किया था कि गोवा पुर्तगालियों का ही जो है एक प्रदेश है। उसने भारत की अब आलोचना की जब 14 वर्षों तक धैर्य रखने के बाद 1961 में उसने गोवा को फौज भेजकर मुक्त करा लिया। बासठ नंबर क्वेश्चन है, भारत में 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के पश्चात भी किसी औपनिवेशिक शक्ति के विरुद्ध स्वाधीनता संघर्ष जारी रखा मतलब रखना पड़ा। तो देखिए 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के पश्चात भी किसी औपनिवेशिक शक्ति के विरुद्ध स्वाधीनता संघर्ष जारी रखना पड़ा, वो है किनके विरुद्ध बताइए। तो देखिए ये है पुर्तग मतलब पुर्तगीज के विरुद्ध। तो डी ऑप्शन आपका सही है, ऊपर में इसके बारे में डिस्कशन किया था। तिरसठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से जवाहरलाल नेहरू के लिए जो वक्तव्य दिया गया है, बताना है आपको कि कौन सा नेहरू के लिए जो है जो स्टेटमेंट है उनके लिए सत्य है। तो देखिए इसमें जो आपका सत्य नहीं, सॉरी सत्य नहीं है पूछा गया है, तो जवाहरलाल नेहरू का जो वक्तव्य है इसमें बताना है चारों में से कौन सा सत्य नहीं है, जिसमें एक असत्य है वो है आपका वे जर्मन राष्ट्रवाद से प्रभावित थे। बाकी तीनों स्टेटमेंट जो है जवाहरलाल नेहरू के बारे में है तो सही है, लेकिन डी ऑप्शन गलत है, इसलिए ऑप्शन के व्यू से आपका डी ऑप्शन करेक्ट होगा। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू समाजवाद के साथ साथ ब्रिटिश उदारवाद और महात्मा गांधी के विचारों से प्रभावित थे। वे जर्मन राष्ट्रवाद से जो है किंचित मात्र भी प्रभावित नहीं थे। उनके प्रसिद्ध ग्रंथ यानी विश्व इतिहास की जो झलक और आत्मकथा है, लेखों और भाषण मतलब भाषणों से उनके समाजवादी विचारों की स्पष्ट झलक मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौसठ। स्वतंत्रता पूर्व बिहार में निम्नलिखित में से जो है एक वर्चस्वशाली जाति नहीं थी, कौन नहीं थी? तो कुर्मी। देखिए स्वतंत्रता पूर्व बिहार में भूमिहार, राजपूत, कायस्थ, वर्च मतलब वर्चस्व ये शाली वर्चस्वशाली जन मतलब कि पावरफुल कह सकते हैं कि कास्ट थे, और जबकि कुर्मी जो थे ये पावरफुल यानी वर्चस्वशाली जाति नहीं थी। आगे बढ़ते हैं, पैंसठ नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पे आपको विचार करना है। पहला है कि जब शिमला सम्मेलन हुआ तब लॉर्ड माउंटबेटन वायसराय थे, बताइए क्या सही है। दूसरा है कि भारतीय नौसेना का विद्रोह 1946 तब हुआ जब मुंबई और कराची से रॉयल इंडियन नेवी के भारतीय नौसैनिक सरकार के विरुद्ध उठ खड़े हुए। इसमें से देखिए दोनों स्टेटमेंट में जो सेकंड स्टेटमेंट है आपका सही है, यानी ऑप्शन में केवल बी आपका जो है सही होगा। शिमला सम्मेलन जून 1945 में लॉर्ड वेवेल के कार्यकाल में हुआ था, न कि लॉर्ड माउंटबेटन के। तो पहला कथन गलत हो जाता है। 19 फरवरी 1946 को एन एस तलवार नामक एक जहाज जो है आ, कुछ कर्मचारियों को लेकर जो है ये ब्रिटिश सरकार के समक्ष निम्न स्तरीय भोजन व्यवस्था की शिकायत की और सरकार द्वारा जो है ध्यान दिए जाने पर जो है मतलब आ, सरकार द्वारा जो है इन पे ध्यान न दिए जाने के कारण बंबई, कराची और मद्रास के भारतीय नौसैनिकों ने जो है सरकार के विरुद्ध विद्रोह कर दिया। देखिए मैं फिर से इसको दोहरा रहा हूं क्योंकि इंपॉर्टेंट है। शिमला सम्मेलन जो है जून 1945 में लॉर्ड वेवेल के कार्यकाल में हुआ था, न कि लॉर्ड माउंटबेटन के। तो पहला स्टेटमेंट गलत हो जाता है। 19 फरवरी 1946 को एन एस तलवार नामक एक जहाज के कर्मचारियों ने ब्रिटिश सरकार के समक्ष निम्न स्तरीय भोजन की व्यवस्था की शिकायत की और उस पर जो है सरकार द्वारा ध्यान नहीं दिए जाने के कारण बंबई, कराची, मद्रास में जो है भारतीय नौसैनिकों ने सरकार के विरुद्ध विद्रोह कर दिया। 25 फरवरी 1946 को सरदार वल्लभ भाई पटेल के आश्वासन पे विद्रोहियों ने जो है आत्मसमर्पण किया। तो दूसरा कथन जो है आपका सत्य है। छियासठ नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पे आपको विचार करना है। दो नहीं तीन स्टेटमेंट है, देख लेते हैं, तीन ही स्टेटमेंट है। पहला है ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने महिलाओं की शिक्षा को जो है प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से कलकत्ता में बेथून कॉलेज स्थापित किया। दूसरा स्टेटमेंट है बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय कलकत्ता विश्वविद्यालय के प्रथम स्नातक थे। और तीसरा स्टेटमेंट है केशव चंद्र सेन के सती के विरुद्ध अभियान के फलस्वरूप तत्कालीन गवर्नर जनरल ने सती पर जो है प्रतिबंध के लिए जो है कानून बनाया। तो बताइए तीनों में से कौन सा सही है, पहला, दूसरा या तीसरा? पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा? यानी देखिए इसमें जो है आपका बी ऑप्शन सही है।
महिला शिक्षा को प्रोत्साहित करने वाले ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने कलकत्ता में जो है बेथून कॉलेज स्थापित करने के साथ साथ बंगाल में लगभग 35 महिला स्कूल खोले। तो इस तरह से पहला स्टेटमेंट सही हो जाता है। प्रसिद्ध बांग्ला उपन्यास बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय अठारह में कलकत्ता विश्वविद्यालय के प्रथम स्नातक थे। इस प्रकार जो दूसरा स्टेटमेंट है वो भी सत्य है, इसलिए बी ऑप्शन आपका सही है। राजा राममोहन राय के सती प्रथा के विरुद्ध अभियान के फलस्वरूप लॉर्ड विलियम बेंटिक ने जो है सती प्रथा को अधिनियमित द्वारा प्रतिबंधित कर दिया, तो तीसरा इसलिए गलत हो जाता है। सड़सठ नंबर क्वेश्चन है, ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स का चुनाव जिस प्रथम भारतीय ने लड़ा था वह थे, कौन थे? तो डब्ल्यू सी बनर्जी। देखिए डब्ल्यू सी बनर्जी यानी व्योमेश चंद्र बनर्जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष और ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स के लिए चुने जाने वाले ये मतलब कि चुने चुनाव लड़ने वाले ये प्रथम भारतीय थे। हालांकि ये चुनाव हार गए थे और इस तरह से दादा भाई नौरोजी ब्रिटिश संसद के सदस्य चुने जाने वाले ये प्रथम भारतीय हो गए थे। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, ब्रिटिश संसद के सदस्य के रूप में चुने जाने वाले प्रथम भारतीय थे, कौन थे? दादा भाई नौरोजी। देखिए जो डब्ल्यू सी बनर्जी थे ये मतलब कि ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स के लिए चुनाव तो लड़े थे पर ये जीत नहीं पाए थे। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है, भारत में अप्रत्यक्ष निर्वाचन की प्रथा किस वर्ष से आरंभ की गई थी? तो अठारह से। देखिए भारत में अप्रत्यक्ष निर्वाचन की जो प्रथा है अठारह में यह प्रारंभ हुई थी और इस तरह से बी आपका सही विकल्प है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्तर, देवबंद के उस विद्वान का नाम बताना है जिन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, उनका नाम है अबुल कलाम आजाद। अबुल कलाम आजाद देवबंद से संबंधित थे। उन्होंने अल नदवाह का प्रकाशन किया। वे 1940 से 1945 तक कांग्रेस का अध्यक्ष रहे। इंडिया विंस फ्रीडम उनकी जो है प्रसिद्ध पुस्तक है। 71 नंबर क्वेश्चन है, मतलब डॉक्टर बी आर अंबेडकर के संबंध में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है? इसमें जो है चार स्टेटमेंट है बी आर अंबेडकर से संबंधित। पहला है उन्होंने सिद्धार्थ कॉलेज की स्थापना की, दूसरा है उन्हें 1920 में उन्होंने अपनी पत्रिका मूक नायक जो है शुरू की, तीसरा है 1922 में उन्होंने डिप्रेस्ड क्लास इंस्टीट्यूट की जो है स्थापना की और चौथा है वह भारत के प्रथम सुरक्षा मंत्री थे। देखिए इसमें जो है आपका पहला, दूसरा, तीसरा स्टेटमेंट सही है, वे भारत के प्रथम सुरक्षा मंत्री नहीं थे। भारत के प्रथम सुरक्षा जो मंत्री थे अंबेडकर नहीं थे बल्कि बलदेव सिंह थे, याद रखिएगा। सेवेंटी टू नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित घटनाओं पे आपको विचार करना है। नीचे दिए गए कूट से घटनाओं का सही कालानुक्रम जो है इसको पता करके आपको टिक करना है। तो बताना है कि कालानुक्रम अनुसार कौन सा ऑप्शन सही होगा। इसमें देखिए जो आपका ऑप्शन है ए ऑप्शन सही है फोर थ्री टू वन, यानी पहले जो आएगा आपका जालियांवाला बाग हत्याकांड पर कांग्रेस समिति द्वारा सर्वसम्मति रिपोर्ट की प्रस्तुति। इसके बाद देखिए आपका जो आएगा थर्ड नंबर यानी तुर्की को अर्पित शांति शर्तों की घोषणा, तो चार थ्री, फिर आपको आएगा टू यानी बाल गंगाधर तिलक का निधन, इसके बाद कलकत्ता का भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विशेष अधिवेशन। तो ए ऑप्शन आपका सही है। और इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए दिए गए कूट का घटनाएं जो है वो जो तिथि के अनुसार जो सही है वो आपका ए ऑप्शन सही है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कलकत्ता अधिवेशन 4 से 9 सितंबर 1920, बाल गंगाधर तिलक का निधन 1 अगस्त 1920, तुर्की को अर्पित शांति शर्तों की घोषणा 14 मई 1920, जालियांवाला बाग हत्याकांड पर कांग्रेस समिति द्वारा सर्वसम्मति रिपोर्ट प्रस्तुत की जो तिथि है 25 मार्च 1920। तो आप सजा सकते हैं। 73 नंबर क्वेश्चन है, स्वाधीनता जो भारत है, स्वाधीन भारत, इसकी प्रथम औद्योगिक नीति जिस वर्ष घोषित की गई थी उस तिथि का आपको बताना है, इसमें से चूज करना है, वह तिथि है 1948। प्रथम औद्योगिक नीति की जो है स्वाधीन भारत की प्रथम औद्योगिक नीति का प्रतिपादन 6 अप्रैल 1948 को जो है औद्योगिक नीति प्रस्ताव में किया गया। इस नीति में पहली बार देश के लिए मिश्रित अर्थव्यवस्था की जो है संकल्पना की गई और इसके अंतर्गत सार्वजनिक और निजी क्षेत्र का विभाजन किया गया। दोनों क्षेत्रों के लिए अलग अलग उद्योगों का निर्धारण किया गया। 1948 की औद्योगिक नीति की सबसे महत्वपूर्ण बात यह थी कि इसमें सार्वजनिक और निजी क्षेत्र के सह अस्तित्व को स्वीकार करते हुए औद्योगिक विकास में दोनों की भूमि जो है भूमिका जो है स्पष्ट करने का प्रयास किया गया था। 74 नंबर क्वेश्चन है, भारत के किस प्रांत में सर्वप्रथम साम्यवादी सरकार की स्थापना हुई थी? तो केरल में। और 75 नंबर क्वेश्चन है, केरल में प्रथम साम्यवादी राज्य सरकार का गठन किया गया था किस ईस्वी में? तो देखिए उन्नीस में। उन्नीस में दक्षिणी राज्य केरल में विधानसभा चुनाव में भारतीय कम्युनिस्ट ने कांग्रेस को हराया था। केरल के मुख्यमंत्री के रूप में जो है ई एम एस नंबूदरीपाद, ठीक है, ई एम एस नंबूदरीपाद ने स्वतंत्र भारत में पहली गैर कांग्रेसी सरकार का गठन किया था। तो इनका नाम याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, 76 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके पक्षधर नेहरू थे किंतु गांधी नहीं थे? तो देखिए नेहरू जिनके पक्षधर थे वो है भारी औद्योगिकरण, जिसमें गांधी जी का विचार जो था इनसे भिन्न था, यानी ये औद्योगिकरण का, भारी औद्योगिकरण का पक्षधर नहीं थे। कौन? गांधी जी, लेकिन नेहरू थे।
नेहरू जो है गांधी जी के सत्य, अहिंसा और अस्पृश्यता जैसी राजनीतिक तथा सामाजिक सिद्धांतों के अनुयायी थे, जबकि कई आर्थिक सिद्धांतों पर दोनों में गहरे मतभेद थे। भारत के आर्थिक विकास के लिए गांधी जी ने लघु और कुटीर उद्योगों के विकास पर बल दिया, तो वहीं नेहरू जी भारी औद्योगिकरण के पक्षधर थे। 77 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में महात्मा गांधी ने कहा था गांधी मर सकता है पर गांधीवाद सदैव बना रहेगा? बताइए इसमें आपका जो सही जवाब होगा, बताइए। ऊपर में डिस्कशन भी हम लोगों ने किया था, तो आपका डी ऑप्शन सही है। ये बात मतलब कराची अधिवेशन 1931 में कहा था। और 78 में देखिए आपको मिलान करना है, गांधी जी को मतलब यरवदा जेल ले गया था, ले जाया गया था कब? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान। गांधी जी ने आमरण अनशन किया था सांप्रदायिक अवार्ड के जो है विरुद्ध। और कराची जाते समय काले झंडे दिखाए गए थे दिल्ली समझौते का अनुमोदन किए जाने पर। और इसके बाद उन्होंने कहा कि पराजय मेरी उनसे जो है अधिक है। तो ये संबंध है उन्नीस सौ उनचालीस का कांग्रेस संकट से। आगे देखते हैं, और इसका इस तरह से ए ऑप्शन सही है, यहां पर आप देख सकते हैं। 79 नंबर क्वेश्चन है, निम्न को जो है सही कालक्रम में लिखना है, आपको बताना है कि इसमें कौन ऑप्शन सही होगा। तो देखिए असहयोग आंदोलन, Simon commission, Nehru report, Bharat छोड़ो आंदोलन, इस तरह से बी ऑप्शन आपका सही है। देखिए असहयोग आंदोलन 1920 से 1922 के बीच हुआ था, साइमन कमीशन 1927 में आया था, नेहरू रिपोर्ट 1928 में पेश किया गया था और भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में। 80 नंबर क्वेश्चन है, निम्न को निम्नलिखित को जो है कालानुक्रम में व्यवस्थित करके नीचे दिए गए कूट को जो है आपको सही उत्तर चूज, चूज करने हैं। तो इसमें से देखिए आपका जो है साइमन कमीशन 1927 में आया था, दांडी यात्रा 1930 में हुआ था, गांधी इरविन समझौता 1931 में और पूना समझौता 1932 में। इस तरह से सी आपका सही जवाब है 2143। इसके बाद देखिए 81 नंबर क्वेश्चन है, निम्न घटनाओं को उनके कालानुक्रम अनुसार व्यवस्थित करिए और उन मतलब और अपना उत्तर जो है दिए गए कूट का सही आ, मतलब जो है करना है। तो निम्नलिखित घटनाओं को कालानुक्रम अनुसार अगर व्यवस्थित करिएगा तो इसमें आपका जो ऑप्शन होगा बी ऑप्शन सही होगा। यानी कि देखिए अंतरिम सरकार का गठन 24 अगस्त 1946 को, कैबिनेट मिशन का भारत आगमन 24 मार्च 1946 को, मुस्लिम लीग द्वारा सीधी कार्यवाही दिसंबर जो है मतलब सॉरी सीधी कार्यवाही दिवस जो है 16 अगस्त 1946 को। तो अंतरिम सरकार का गठन 1946, 24 अगस्त 1946, कैबिनेट मिशन का भारत आगमन जो है 24 मार्च 1946, मुस्लिम लीग द्वारा सीधी कार्यवाही दिवस 16 अगस्त 1946, जीना द्वारा शिमला कॉन्फ्रेंस को विध्वंस करने के बाद शिमला सम्मेलन की विफलता की घोषणा 14 जुलाई 1945 को हुई थी। इस तरह से बी आपका विकल्प सही है।
82 नंबर में आपको जो है आ, सही क्रम का निर्दिष्ट करना है, आपको बताना है कि इसमें कौन सा सही होगा। तो देखिए इसमें डी आपका सही है, सूरत विभाजन, साइमन कमीशन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, इसके बाद खुदाई खिदमतगार। तो आ, इसका जो है डी ऑप्शन आपका करेक्ट है। इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए सूरत विभाजन 1907 में हुआ था, साइमन कमीशन 1928 में आया था, 1927 में इसकी नियुक्ति हुई थी। सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930, खुदाई खिदमतगार सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान यह आंदोलन पश्चिमोत्तर प्रांत में खान अब्दुल खान अब्दुल सॉरी खान अब्दुल गफ्फार खान के नेतृत्व में चलाया गया था। तो इस तरह से डी विकल्प आपका सही है। 83 में सूची वन सूची टू के साथ आपको जो है मिलान करना है। सूची वन में दल है और सूची टू में संस्थापक। तो देखिए आजाद मुस्लिम कॉन्फ्रेंस का संबंध है, यानी संस्थापक से जिसका संबंध है वो है अल्लाह बख्श। इसके बाद खाक मतलब खाकसार पार्टी का जो संबंध है ये है अल्लामा मशरिकी। और खुदाई खिदमतगार का संबंध है अब्दुल गफ्फार खान से, और कृषक प्रजा पार्टी का संबंध है फजलुल हक से। तो इस तरह से इसमें जो आपका ऑप्शन होगा सी ऑप्शन सही है। और देख लेते हैं, देखिए आजाद मुस्लिम कॉन्फ्रेंस जो है इनका संबंध अल्लाह बख्श से है, खाकसार पार्टी का अल्लामा मशरिकी से है, खुदाई खिदमतगार का संबंध जो है अब्दुल गफ्फार खान से है, कृषक प्रजा पार्टी का संबंध जो है फजलुल हक से है। 84 में भी आपको मिलान करना है। बारदौली सत्याग्रह सरदार पटेल के नेतृत्व में, चंपारण सत्याग्रह गांधी जी के, कूका आंदोलन रामसिंह और लाल कुर्ती का नेतृत्व गफ्फार खान। तो इस तरह से आपका ए ऑप्शन सही है। देखिए इसके बाद हमारा जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं 85 नंबर क्वेश्चन है और इसका डिस्कशन जो है यहाँ से इसके बाद यानी 85 के बाद का डिस्कशन जो है नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। अभी के लिए इतना ही। आप अपना प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा।